दोस्तों, इस वीडियो में हम एक स्टोरी के थ्रू अपने english को practice करेंगे, Hindi to English. जो भी सेंटेंस मोस्ट यूजफुल होगा आप उसको नोट डाउन करते चलेंगे। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना भूलें ही ना। अगर आपको पसंद आएगा तो मैं पार्ट टू भी अपलोड करूंगा, इसका भी कंप्लीट नहीं है ये वीडियो। चलिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इसमें ये जो भाई साहब का नाम है राजा और मैम का नाम है राधिका, ये इनके हस्बैंड है, ये इनकी वाइफ है। चलिए इनने बोला राजा, टिल when का मतलब होता है कब तक, वी का मतलब हम या हमें, हैव टू लीव, लीव का मतलब निकलना, हैव टू के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का यूज होता है, ठीक है। जैसे मैं बोलूं आई हैव टू गो, मुझे जाना है, आई हैव टू गो, मुझे, मुझे आना है। अभी आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है कि वो मजबूरी है कि जरूरी है, ठीक है। तो इनने बोला राजा कब तक हमें निकलना है। देखिए इनका रिएक्शन क्या आता है, मैं आपको एक एक एक्सप्लेन करूंगा। इनने बोला लीव निकलना है, where do you need to go, need to के साथ हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का यूज होता है। वेयर का मतलब कहाँ, ठीक है, डू ये हेल्पिंग वर्ब है, यूज सब्जेक्ट है। अब देखिए इनने बोला हमें या हम लोगों को कहाँ निकलना है, हम लोगों को कहाँ निकलना है। इनको देखिए आगे इनने क्या बोला, आई टोल्ड यू ऑलरेडी, ये पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, टेल का सेकंड फॉर्म टोल्ड होता है। क्या होता है? टोल्ड होता है। पास्ट इंडेफिनिट में subject plus V two plus object का यूज होता है। ऑलरेडी का मतलब पहले। इन्होंने बोला मैंने तुम्हें पहले ही बताया था। It's my best friend wedding today. Wedding का मतलब पता आपको शादी है। इन्होंने बोला आज मेरा सबसे अच्छी दोस्त की शादी है। प्रेजेंट की बात है, ये सब प्रेजेंट में। देखिए आई थिंक ये भूल चुके हैं। इन्होंने बोला ओ राइट, अरे हाँ, I am sorry I forgot. अब देखिए ये पास्ट की सब जितने भी सेंटेंस ये है नहीं पास्ट की है, subject plus V two. Forget का जो सेकंड फॉर्म है फॉरगॉट होता है, subject plus V two plus object. इन्होंने बोला आई एम सॉरी मैं भूल गया, past indefinite. You can go, can का यूज परमिशन के लिए भी करते हैं और कैन के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज होता है। यू कैन गो, तुम जा सकती हो। देखिए मैम ने क्या बोला, मैम ने बोला राजा मतलब जिसका जो इनके हस्बैंड का नाम है, यू एवर कन्फर्म्ड इट, मतलब राजा तुमने कन्फर्म किया था यार, ये भी पास्ट इंडेफिनिट है, subject plus V two plus subject, तुमने कन्फर्म किया था कि तुम चलोगे। आगे देखिए, आगे देखिए मैं आपको बताता हूं आगे क्या लिखा हुआ है। देखिए इन्होंने बोला इफ का मतलब होता है यदि, इफ का मतलब यदि, आई विल गो अलोन, अगर मैं अकेले जाऊंगी, एवरीवन सब कोई, विल आस्क पूछेंगे, अबाउट यू तुम्हारे बारे में, ठीक है, ये फ्यूचर की टेंस है। इन्होंने बोला अगर मैं अकेले जाऊंगी सब पूछेंगे तुम्हारे बारे में। व्हाट विल आई से, क्या बोलूंगी मैं, व्हाट विल आई से, क्या बोलूंगी मैं।
देखिए गुस्से में भाई साहब ने क्या बोला, आप देख सकते हैं। What ever, what ever का मतलब होता है जो कुछ भी। क्या होता है? जो कुछ भी। You want to के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म चाहते हो या चाहते हो, से का मतलब कहना, you can say. इन्होंने बोला what ever, जो मन में आए बोल देना यार, मतलब जो मन में आए बोल देना, ठीक है, you can say, तुम कह सकती हो। जस्ट से, फिर उन्होंने बोला, इन्होंने बोला फिर से, just say my leg got fracture, मतलब बोल देना मेरा जो टांगे हैं टूट गई, ठीक है, ये भी पास्ट की बात हो रही है। चलिए आगे मैं आपको बताता हूँ। काफी ज्यादा हमेशा गुस्से में रहते हैं भाई साहब। फिर मैम ने बोला, ये, ये, ये मैम ने बोला कि what are you ever saying, कुछ भी बोले जा रहे हो। Is M R के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म का यूज होता है। ये भाई साहब बोले रहे, बकवास कर रहे, तो इन्होंने बोला। फिर उन्होंने बोला, आप देख सकते हैं, एटलीस्ट का मतलब होता है कम से कम। क्या होता है? कम से कम। Don't work today, कम से कम आज तो काम मत करो। Don't work, देखिए डोंट लगाते हैं और डोंट के बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। Don't go मत जाओ, don't come मत आओ, don't speak मत बोलो, ठीक है, डोंट कम इन साइड अंदर मत आओ, don't go outside बाहर मत जाओ, बहुत सारा यूज है। तो इन्होंने बोला don't work today, और एटलीस्ट का मतलब कम से कम आज तो काम मत करो यार। आगे देखिए इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला if boss will call me, ये फ्यूचर की बात हो रही है कि यदि बॉस का कॉल आएगा, what will I ever say, तो मैं क्या बोलूंगा, तुम बताओ क्या बोलूंगा मैं, फ्यूचर की बात हो रही है। उसके बाद देखिए इन्होंने बोला because of your drama should I leave my job, तुम्हारे ड्रामे की वजह से क्या मैं अपना जॉब छोड़ दूं, ठीक है। ये शुड का मतलब हमेशा शुड के साथ चाहिए, ठीक है ना, एडवाइस के लिए भी करते हैं। शुड का मतलब शुड के साथ हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का यूज होता है। लीव का मतलब छोड़ना, पता आपको, या निकलना, और ड्रामा का ड्रामा ही होता है। Because का मतलब क्योंकि, ठीक है। तो इन्होंने बोला because of your drama, तुम्हारे ड्रामा के कारण, तुम्हारे ड्रामे की वजह से क्या मैं अपना जॉब को छोड़ दूं क्या। देखो उसके बाद इन्होंने क्या बोला, राधिका लिसन, राधिका सुनो, राधिका सुनो, इफ यदि you want to go, अगर तुम जाना चाहती हो, जस्ट गो, अगर तुम जाना चाहती हो तो, तो जाओ। एंड और इफ यदि you don't want to go, अगर तुम नहीं जाना चाहती हो, then don't go, ठीक है। वांट टू के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का यूज होता है। अगर तुम, तुम्हें नहीं जाना है तो मत जाओ, जाना है तो जाओ।
लेकिन फिर इन्होंने बोला, आप देख सकते हैं, स्टॉप डिस्टर्बिंग मी, मुझे परेशान करने की जरूरत नहीं है, या मुझे बंद करो परेशान करना, ठीक है। आगे देखिए, उसके बाद गुस्से में निकलते हैं और निकलने के बाद भाई साहब चले जाते हैं। फिर देखिए क्या हुआ, आगे देखिए, फिर मैम ने इनके पास कॉल किया और कॉल, कॉल किया तो भाई साहब ने कॉल उठाया और बोला हेलो। अब देखिए गुस्से में मैम को बोलने से पहले इन्होंने बोला how many times I have told you. Have के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म का यूज होता है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है ये, ठीक है। इन्होंने कहा कि how many times I have, I have told you Radhika, मैंने तुम्हें कितनी बार बताया हूँ राधिका, डैट, डैट का मतलब कि डोंट कॉल मी, मुझे कॉल मत करो, व्हेन जब आई एम वर्किंग। मतलब क्या हुआ कि मुझे कॉल के टाइम, मतलब मुझे काम के, अ, टाइम में कॉल मत किया करो यार, ठीक है, जब मैं काम करूँगा तो तुम कॉल मत किया करो। आगे देखिए, इन्होंने खाने के लिए वेट कर रही है, इन्होंने बोला वेयर आर यू, तुम कहाँ हो, ठीक है। जब पहले बात सुन लिया फिर बोला वेयर आर यू, तुम कहाँ हो। देखिए वेट कर रही है, I am waiting for you, इसका मतलब हुआ मैं तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ। I am waiting for you, is am are के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म का यूज होता है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस का है ये, ठीक है। I am waiting for you to have a dinner with you, मतलब मैं इंतजार कर रही हूँ डिनर करने के लिए तुम्हारे साथ, ठीक है। अब देखिए गुस्से में इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला कि अब देखिए ये इंट्रोगेटिव है, अ, प्रेजेंट परफेक्ट का, have I told you to wait for me, क्या मैंने कहा है इंतजार करने को, क्या मैंने कहा है इंतजार करने को। आगे देखिए, फिर उन्होंने बोला गो इट, जाओ, समथिंग का मतलब कुछ, एंड का मतलब और स्लीप का मतलब सोना। गो इट समथिंग, जाओ कुछ खाओ, मतलब या चुपचाप खाना खाओ और सो जाओ। अगर बोलना है तो आप बोल सकते हैं, इसका यू नो डाउन भी कर सकते हैं। गाइस अब लास्ट तक बने रहें। आगे देखिए, आगे क्या लिखा हुआ है कि it's just both of us, इन्होंने बोला it's just both of us, हम दो ही, यहाँ दो, यहाँ पे क्या है दो है, यहाँ मैंने मिस्टेक कर, यहाँ दो हुआ, हम दो ही जाने तो हैं, अगर बोलना है तो it's just both of us. At least का मतलब होता है कम से कम, एटलीस्ट का हिंदी क्या होता है कम से कम। यू कैन कम, क्या कैन के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ड्यूरिंग का मतलब के दौरान, डिनर का मतलब आपको पता है। इन्होंने बोला कम से कम डिनर के टाइम तो तुम आ ही सकते हो ना यार।
देखिए अब इनको लग रहा है कि वो मतलब इमोशनल ब्लैकमेल कर रही है मुझे, तो इन्होंने क्या बोला देखिए, can you stop saying this family dialogue with me. यार ये डायलॉग जो है ना, ये जो फिल्मी डायलॉग है ना, ये तो मत मारा करो मेरे साथ, है ना। इन्हों मतलब इनको लग रहा है कि वो ऐसे ही मजा ले रही है और सीरियस नहीं है, ठीक है। चलिए देखिए उसके बाद क्या होता है। इन्होंने फिर उसके बाद बोला, इन्होंने बोला कि I don't have time to listen to this nonsense का मतलब होता है बकवास। आई डोंट हैव टाइम का मतलब मेरे पास समय नहीं है। लिसन का मतलब सुनना। लिसन के साथ हमेशा दुनिया में टू आएगा, विदाउट टू कभी भी लिसन नहीं हो सकता। यह बकवास सुनने की टाइम नहीं है मेरे पास, इन्होंने बोला। अब देखिए क्या हुआ, फोन काट दिए। फिर उसके बाद भाई साहब टूर पे जा रहे हैं, ऑफिशियल टूर है इनका। अब इन्होंने क्या किया कि इनको ये मैम के घर जो है छोड़ने आ गए, मैम के घर छोड़ना चाहते हैं, लेके आ गए मैम के घर। देखिए तो मैम देखिए क्या बोला कि I could have stay at home only. अब देखिए कुड हैव के साथ हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म का यूज होता है। सकता था, सकती थी, मैं बोलूं I could have spoken English, ठीक है, मैं english बोल सकता था। I could have told him, मैं उसे बता सकता था। जब भी आपको कुड हैव का यूज हो उसके साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म का यूज होता है, ठीक है। तो इन्होंने बोला मैं घर पर ही रह सकती थी, या अगर अपने मतलब स्टाइल में बोलना चाह रहे हैं तो घर पे ही रह लेती ना, इन्होंने कहा। आप देख सकते हैं। फिर बोला why did you bring me to my home. ये डब्ल्यू एच क्वेश्चन, इसमें डब्ल्यू एच को हम बाहर कर देते हैं। ये, ये है, ये है मेरा डब्ल्यू एच को सबसे पहले लिखते हैं, फिर उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब। इन्होंने बोला कि तुम्हें मेरे घर लाने की क्या जरूरत थी। कैसे बोलना है जी, why did you bring me to my home. आगे देखिए इनका गुस्सा फिर से फूटा। फिर इन्होंने क्या बोला आप देख सकते हैं। इन्होंने बोला how many times do I need to tell you. Need का मतलब जरूरत, ठीक है, कितनी बार बताना पड़ेगा तुम्हें, कितनी बार जरूरत होगी मुझे बताने का। how many का मतलब कितनी बार, कितना टाइम, ठीक है। फिर इन्हें बोला इट्स माय ऑफिशियल टूर। इन्होंने बोला कि इट्स माय, राजा भाई साहब ने, it's my official tour, I don't know, I don't know मतलब मैं नहीं जानता हूं, व्हेन का मतलब कब, आई विल बी बैक, वापस आऊंगा। यह मेरा ऑफिशियल टूर है, मुझे नहीं पता कि मैं कब वापस आऊंगा।
फिर देखिए मैम ने बोला, ये, ये जो मैडम जी हैं इन्होंने बोला कम का मतलब आना, इनसाइड का मतलब अंदर। इन्होंने बोला कम इनसाइड, ठीक है, अंदर आओ मतलब अंदर आकर, at least you can talk, sorry you can meet parents, मतलब इन्होंने बोला कि अंदर आकर मम्मी पापा से मिल तो लो, ठीक है। अब देखिए इनका रिएक्शन क्या हुआ फिर से, इन्होंने बोला योर पेरेंट्स अरेंट वीआईपी, मतलब तुम्हारे जो मम्मी पापा है ना कोई वीआईपी नहीं है ना, अरेंट वीआईपी कोई वीआईपी नहीं है ना, डैट की आई शुड मीट देम, कि मुझे मिलना चाहिए उनसे। देम का मतलब जो पेरेंट्स है, दे का होता है देम ऑब्जेक्ट। आगे देखिए फिर उसके बाद ये लास्ट ही है, आप देख सकते हैं भाई साहब ने बोला बाय, बाय बोला और निकल लिए। उन्होंने बोला I am getting late already, उन्होंने बोला अरे मुझ, मुझे पहले से ही देर हो रही है, I am going, मैं जा रहा हूँ। उसके बाद ये निकल गई। ये, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस का है, इसमें इज एम आर के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म का। गाइज अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप कमेंट जरूर करें, मैं पार्ट टू भी अपलोड करूंगा। ये अभी पूरा स्टोरी कंप्लीट नहीं हुआ है। अगर आपको वीडियो में थोड़ा सा भी सीख मिला हो तो प्लीज इसे लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।